जय हिंद दोस्तों, सभी को जोहार। मैं सब इंस्पेक्टर K P Singh आप सबों का Study4Goals में स्वागत करता हूं। ये बैच खाकी वर्दी जुनून, जैसे आप देख पा रहे होंगे खाकी वर्दी जुनून का ये बैच है। ये झारखंड राजव्यवस्था का लेक्चर 6 है। स्पेशली हम इसमें नगर पालिका, नगर निगम एवं ग्रामीण प्रशासन के बारे में बात करेंगे। विस्तृत विवरण और वस्तुनिष्ठ प्रश्न जो प्रीवियस पेपर, प्रीवियस एग्जाम में आए हैं, बेसिकली दरोगा में, उसका भी हम लोग जिक्र करने वाले हैं इस क्लास में। चलिए, ये छठा लेक्चर है झारखंड राजव्यवस्था का बाय K P Singh. आइए सीधे हम कंटेंट पे चलते हैं। नगर निगम, अभी हम पढ़ने वाले हैं नगर निगम को। झारखंड विधानसभा द्वारा रांची नगर निगम विधेयक 2001 पारित किया, कर दिया गया। क्या है कि झारखंड विधानसभा द्वारा, अ, नगर निगम विधेयक 2001 पारित कर दिया गया। रांची नगर निगम विधेयक 2001 पारित किया गया। नगर निगम झारखंड के बड़े शहरों में विद्यमान। नगर निगम जो है झारखंड के बड़े शहर में है, जैसे रांची, धनबाद, देवघर, चास, आदित्यपुर, इन सभी जिलों में आपको नगर निगम देखने को मिलेगा। किस किस जिले में? तो रांची, धनबाद, देवघर, चास, आदित्यपुर में नगर निगम है। पत्र 15 सितंबर उन्नीस सौ उनासी को रांची नगर निगम की स्थापना की गई। वी वी आई है, वी वी आई फैक्ट है, याद रखिएगा कि रांची नगर निगम की स्थापना कब की गई थी? तो 15 सितंबर उन्नीस सौ उनासी को रांची नगर निगम की स्थापना की गई थी। राज्य गठन के समय केवल रांची नगर निगम ही कार्यरत, कार्यरत था। तो याद रखिएगा मेरे दोस्त कि जब झारखंड जब बना था उस समय एकलौता नगर निगम था। कौन सा नगर निगम था? तो रांची नगर निगम था। और रांची नगर निगम की स्थापना कब की गई थी, इसलिए ये डेट याद रखना जरूरी है। आप धनबाद, देवघर, चास, आदित्यपुर का डेट नहीं पूछता है, लेकिन रांची का डेट जरूरी हो जाता है, क्योंकि वो झारखंड गठन के समय एकलौता पहला नगर निगम था। एकलौता नगर निगम कौन था उसमें? रांची नगर निगम, जिसकी स्थापना 15 सितंबर उन्नीस सौ उनासी को की गई थी। चलिए आगे चलते हैं। नए प्रावधानों के तहत महापौर, उप महापौर और वार्ड काउंसलर का चुनाव जनता द्वारा होगा। क्या है जो नए प्रावधान में क्या किए गए नए प्रधान प्रावधान में कि महापौर, उप महा, उप महापौर और वार्ड काउंसलर का चुनाव जो है जनता के द्वारा होगा। इन तीनों का चुनाव कौन करेगी? जनता चुन करके लाएगी नगर निगम में। ठीक है, इन तीनों की न्यूनतम आयु कितनी है? 21 वर्ष है। याद रखिएगा, महापौर, उप महापौर और वार्ड काउंसलर के लिए, तीनों के लिए न्यूनतम एज जो है खड़ा होने के लिए, चुनाव लड़ने के लिए 21 वर्ष है।
महापौर शहर का प्रथम नागरिक होता है, ये इम्पोर्टेंट फैक्ट है, याद रखिएगा, ये इम्पोर्टेंट फैक्ट है। क्या है कि महापौर जो जैसे राष्ट्रपति देश के प्रथम नागरिक होते हैं, ठीक उसी प्रकार महापौर किसी भी शहर में जहाँ नगर निगम की व्यवस्था व्यवस्था है वहाँ पे महापौर क्या है, प्रथम नागरिक होते हैं। क्लियर। इसमें याद रखिएगा, और झारखंड बनने के समय इकलौता नगर निगम था, कौन सा? तो रांची नगर निगम था। स्थापना 15 सितंबर उन्नीस सौ उनासी को की गई थी। वर्तमान में नगर निगम कहाँ कहाँ है? तो रांची में है, धनबाद, देवघर, चास और आदित्यपुर में आपको नगर निगम देखने को मिलेगा। ठीक है, चलिए एक मॉडल क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं। झारखंड के वर्तमान राजभवन का निर्माण किस वर्ष हुआ था? इम्पॉर्टेंट है। देखिए मेरे दोस्त, मैंने आपको बताना कि पिछले अभी मॉडल क्वेश्चन आगे मैं जिक्र करूंगा, एक अलग से सेशन आएगा, आठवां सेशन में है, उसमें मैंने जिक्र किया है कि राजभवन के आर्किटेक्टर कौन है, आर्किटेक्ट कौन है राजभवन के, ठीक है। तो उसी तरह प्रकार वो क्वेश्चन पूछा है, दरोगा 2017 में पूछा है, दरोगा 2017 में पूछा है, याद रखिएगा। तो इसलिए इस तरह के क्वेश्चन मेरे दोस्त मेरे भाई इंपॉर्टेंट बन जाते हैं exam point of point of view से। और अगर नॉर्मलाइजेशन का फंडा रहा, that means one day, that means क्या है, वन, दैट मीन्स क्या हो गया आपका, एक सेकेंड याद रखिएगा, that means one day, one day से अगर अधिक एग्ज़ाम चलता है, अधिक एग्ज़ाम चलेगा तो आपको नॉर्मलाइजेशन देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये एक दिन से जब अधिक एग्ज़ाम हो जाता है ना, तो ऐसे केस में क्या है, सेम स्ट्रक्चर के क्वेश्चन उठाए जाते हैं लेकिन थोड़ा चेंज किए जाते हैं क्वेश्चन में, तो वहाँ पर आपको इस तरह के क्वेश्चन बराबर देखने को मिलेंगे। झारखंड के वर्तमान राजभवन का निर्माण किस वर्ष हुआ था? वर्तमान राजभवन जो है 1928, 1929, 1930, 1931। देखिए राजभवन से ना, वर्तमान राजभवन का निर्माण, निर्माण कब हुआ था और उसमें उसके आर्किटेक्ट कौन थे, ये पूछा गया था। तो याद रखिएगा 1931 में झारखंड के वर्तमान राजभवन का निर्माण किस वर्ष हुआ था? तो 1931 में यह हुआ था। तो इस तरह क्वेश्चन को याद पढ़ लीजिएगा। राजभवन इंपॉर्टेंट है, विधानसभा इंपॉर्टेंट है, अब तो न्यू विधानसभा बन चुकी है। चलिए हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्लास पे, या नेक्स्ट क्वेश्चन पे। झारखंड के दूसरे मुख्यमंत्री अर्जुन मुंडा राज्य के किस क्षेत्र से आते थे? आपको बता दूं कि इस तरह के क्वेश्चन दरोगा 2017 में बहुत ज़्यादा पूछे गए हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पे exam at least at least twenty to thirty days चला था, जिसकी वजह से नॉर्मलाइजेशन हुआ था मार्क्स, और वहाँ पे क्वेश्चन का पैटर्न ज़्यादा था, तो इसलिए क्वेश्चन ज़्यादा देखने को मिलते हैं इस सेक्शन से आपका झारखंड राजव्यवस्था में, राज्यपाल से, मुख्यमंत्री से, आपातकाल से, ठीक है। तो याद रखिएगा झारखंड के जो दूसरे मुख्यमंत्री अर्जुन मुंडा थे वो कहाँ से, किस क्षेत्र से आते थे? तो खरसावां के क्षेत्र से आते थे। किस क्षेत्र से? खरसावां क्षेत्र से आते थे। हाँ, चलिए अब हम लोग पढ़ रहे हैं नगर पालिका। क्या पढ़ रहे हैं हम लोग? नगर पालिका, ठीक है। देखिए अभी हम लोग नगर निगम पढ़ लिए, नगर निगम। अब हम लोग पढ़ेंगे क्या? नगर पालिका, ठीक है। झारखंड में प्रथम नगर पालिका की स्थापना अठारह सौ उनहत्तर में की गई थी, अठारह सौ उनहत्तर में। वी वी आई है दोस्त, मैं बता दे रहा हूँ, जिसको मैं वी वी आई बोल रहा हूँ, इम्पोर्टेंट बोल रहा हूँ, उस पर आप ज़रूर फोकस देंगे, क्यों, क्योंकि बराबर एग्ज़ाम में कुछ बराबर क्वेश्चन जो है एग्ज़ाम में यहीं से पूछे जाते हैं, यहीं से फ्रेम करके क्वेश्चन को दिए जाते हैं। तो अभी बता दे रहा हूँ मैं कि आने वाला टाइम जो है, अभी थ्री टू फोर्थ मंथ बाद आपका सचिवालय का एग्ज़ाम दिखेगा। तो जब आपके पास टाइम कम हो, जब आप बर्ड्स आई व्यू देंगे, जब आप रिवीजन करेंगे, तो बहुत मैटर करता है कि किस प्रकार रिवीजन कर रहे हैं। आजकल के टाइम में पढ़ने से ज़्यादा ज़रूरी है क्या नहीं पढ़ना। तो ऐसे केस में जब कोई की पॉइंट हो जाता है या कोई हाईलाइटिंग पॉइंट, कोई हाईलाइटिंग पॉइंट हो जाता है आपका, तो उस पर ध्यान देना है। इसमें मैं आपका मदद करूंगा। तो जब भी मैं इस तरह की चीज़ों को हाईलाइट करूं या इम्पोर्टेंट बोलूं, आप उसको मार्क कर लेंगे, उस पर विशेष ध्यान देंगे, ठीक है। वो एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। देखिए झारखंड में प्रथम नगर पालिका की स्थापना कब हुई थी? तो याद रखिएगा अठारह सौ उनहत्तर में प्रथम नगर पालिका की स्थापना हुई थी। अब वहीं याद रखिएगा नगर निगम, तो पहला नगर निगम कौन सा था? रांची नगर निगम, पंद्रह सितंबर उन्नीस सौ उनासी को। और यहीं पे क्या है? नगर पालिका है। तो याद रखिएगा प्रथम नगर पालिका की स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ उनहत्तर में की गई थी। देखिए क्या है, पचास हजार से अधिक आबादी के शहर में नगर पालिका का गठन किया जाता है। अब नगर पालिका के गठन का क्या है क्राइटेरिया, ऐसा नहीं है कि आप किसी भी शहर को नगर पालिका शहर में नगर पालिका गठन कर देंगे। नगर पालिका गठन करने के लिए मिनिमम उस शहर की आबादी पचास हज़ार से ज़्यादा होनी चाहिए, तो ही नगर पालिका का वहाँ गठन होगा। राज्य के इक्कीस शहरों में नगर पालिका की स्थापना हो चुकी है। क्या है, जहाँ पे चौबीस ज़िले हैं और उसमें से इक्कीस शहर के जो इक्कीस सिटी हैं, इक्कीस शहर हैं, वहाँ पे नगर पालिका की स्थापना हो चुकी है। दैट मीन्स इक्कीस शहर की आबादी पचास हज़ार से ज़्यादा है। नगर पालिका के गठन का मुख्य उद्देश्य स्थानीय नागरिक सुविधाओं का निर्माण। क्या है नगर पालिका के गठन का जो मुख्य उद्देश्य है, याद रखिएगा नगर पालिका के गठन का मुख्य उद्देश्य स्थानीय नागरिक सुविधाओं का निर्माण एवं उनका रखरखाव करना है। जो भी वहाँ के जो लोकेलिटी वाले जो पीपल हैं, जो उस लोकेलिटी में रह रहे हैं, उनके लिए क्या सुविधा है, उस सुविधा का निर्माण करना, उनके लिए हर एक प्रकार की सुविधा का निर्माण करना और साथ ही निर्माण करने के साथ साथ उनका रख रखाव का भी जिम्मा नगर पालिका में होता है।
नगर पालिका को अपने कार्य संपादन हेतु कर लगाने का भी अधिकार प्राप्त है। याद रखिएगा मेरे दोस्त, ये भी इम्पोर्टेंट फैक्ट बन जाता है क्या कि नगर पालिका को अपने कार्य संपादन के लिए वो आपका जो है कर भी लगा सकता है। जैसे कर लगाएगा तो कौन कौन सा कर नगर पालिका लगा सकता है आपके ऊपर, तो देखिए गृह कर लगा सकता है, जलमल निकासी शुल्क, शिक्षा शुल्क, चिकित्सा शुल्क आदि। इस तर, इस प्रकार के जो शुल्क हैं या कर हैं आपके नगर निगम आप पर लगा सकते हैं। तो याद रखिएगा नगर पालिका कार्य के संपादन हेतु भिन्न भिन्न प्रकार के कर और शुल्क लगाते हैं, जिनमें से क्या हो गया आपका शिक्षा शुल्क, गृह कर, जलमल निकासी कर, चिकित्सा शुल्क, इस प्रकार के कर को लगाते हैं। इसमें अध्यक्ष का प्रत्यक्ष निर्वाचन होता है। याद रखिएगा नगर पालिका जो है, नगर पालिका में अध्यक्ष का प्रत्यक्ष डायरेक्ट जो है, डायरेक्ट चुनाव होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये रेडियो एसआई में पूछा हुआ क्वेश्चन है। याद रखिएगा किसमें, तो जो जनरल दरोगा हुआ था उस जनरल दरोगा से सिक्स मंथ्स बिफोर एक एग्ज़ाम हुआ था रेडियो एसआई का के। ठीक है, इसमें फिजिक्स का अलग से एक पेपर आता है, हालांकि जीएस पेपर भी रहता है। अब उसी जीएस पेपर में से क्वेश्चन है। याद रखिएगा प्रकाश तातिया झारखंड उच्च न्यायालय के आठवें मुख्य न्यायाधीश हैं। करंट अफेयर्स उस उस टाइम के हिसाब से इम्पोर्टेंट था। अभी ये आपका कितना हो गया, अभी जो वर्तमान में होंगे उसके हिसाब से आप देख लीजिएगा। तो इस तरह से मतलब कहने की ये तात्पर्य है कि उच्च न्यायालय के न्यायाधीश, मुख्य न्यायाधीश से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पूछे जाते रहे हैं। नेक्स्ट हम पढ़ते हैं अधिसूचित क्षेत्र कमेटी। क्या हम पढ़ लिए, नगर पालिका, नगर निगम पढ़ लिए। अब हम चलते हैं अधिसूचित क्षेत्र कमेटी पे। ठीक है, देखिए अधिसूचित क्षेत्र समिति का गठन वैसे शहरों में किया जाता है जिसकी जनसंख्या पाँच हज़ार से दस हज़ार के बीच होती है। याद रखिएगा क्या कि अधिसूचित, अधिसूचित, अधिसूचित क्षेत्र समिति का गठन वैसे शहरों में किया जाता है जिसकी संख्या पाँच हज़ार से दस हज़ार के बीच होती है। इस समिति द्वारा जन सुविधा, जलमल निकासी, सड़कों पर रोशनी, जलापूर्ति एवं सड़क के देखभाल का कार्य किया जाता है। याद रखिएगा मेरे दोस्त, मेरे भाई, अधिसूचित क्षेत्र समिति जो है उसका गठन पाँच हज़ार से दस हज़ार वाले आबादी वाले शहरों में किया जाएगा। और इनका मुख्य कार्य क्या है? सड़कों पर रोशनी करना, जलापूर्ति का व्यवस्था करना, सड़क पर सड़क पर रोशनी की देखभाल करना, प्लस सड़क का भी देखभाल करना, जलमल निकासी करना, इन सभी कार्यों को ये संचालित करते हैं और उस पर अपनी नज़र बनाए रखते हैं।
इस समिति हेतु सदस्यों का चयन राज्य सरकार द्वारा मनोनयन प्रक्रिया से होता है। याद रखिएगा, अधिसूचित क्षेत्र समिति के सदस्यों का चयन क्या है? राज्य सरकार के मनोनयन पर होता है। राज्य सरकार क्या है? मनोनयन करती है इसमें। इस समिति का अध्यक्ष कोई सरकारी पदाधिकारी होता है। याद रखिएगा, क्या जो है अधिसूचित क्षेत्र समिति का जो अध्यक्ष होता है कोई सरकारी पदाधिकारी ही होते हैं। झारखंड में इसकी संख्या 22 है। याद रखिएगा मेरे दोस्त मेरे भाई कि अधिसूचित क्षेत्र समिति की संख्या झारखंड में कितने हैं? 22 हैं। और इसका अध्यक्ष कोई सरकारी पदाधिकारी ही होता है। इस समिति में सदस्यों का चयन राज्य सरकार के मनोनयन के आधार पर होता है। ठीक है, तो ये मेरा हो गया अधिसूचित क्षेत्र कमेटी। इसके लिए इतना पॉइंट्स काफ़ी है इसकी बारीकियों को समझने के लिए। अब हम चलते हैं छावनी बोर्ड। क्या है नेक्स्ट? नगर निगम, नगर पालिका पढ़ लिए, अधिसूचित क्षेत्र समिति पढ़ लिए। अब हम चलते हैं छावनी बोर्ड। याद रखिएगा, सैन्य छावनी के शहरों में इसकी स्थापना भारत सरकार के रक्षा मंत्रालय के अधीन होता है। याद रखिएगा, किसी भी शहर में जो सैन्य छावनी होता है वो हमारे भारत सरकार के सीधे रक्षा मंत्रालय के कंट्रोल में होता है, रक्षा मंत्रालय के अधीन होता है। राज्य सरकार का कोई भी नियंत्रण नहीं होता है। छावनी बोर्ड जो होते हैं टाउन में बेशक रहते हैं, राज्य में रहते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि राज्य में उसका एक यूनिट रहने के बावजूद राज्य सरकार का कोई हस्तक्षेप होगा या राज्य सरकार का नियंत्रण रहेगा, कतई नहीं। जब भी कहीं भी छावनी बोर्ड आप दिखते हैं तो याद रखिएगा वो सीधे सेंटर के अधीन होता है, वो रक्षा मंत्रालय के अधीन होता है। झारखंड में रामगढ़ में एकमात्र छावनी बोर्ड है। ये वी वी आई फैक्ट है, एग्ज़ाम में कई बार पूछा है और आगे भी पूछता रहेगा, क्योंकि इकलौता है, एकमात्र इकलौता। जब भी ऐसा वर्ड आपको दिख ले, दिख जाए, समझ जाइए, हाई अलर्ट हो जाइए, क्योंकि क्वेश्चन वहाँ से बनते हैं मेरे दोस्त। तो याद रखिएगा, झारखंड के रामगढ़ में एकमात्र छावनी बोर्ड है। छावनी बोर्ड का कार्य क्या है? नगर पालिका के समान होता है। याद रख लीजिए, रखिएगा कि छावनी बोर्ड का क्या कार्य है, तो बेसिकली नगर पालिका के समान ही होता है। तो वही नगर पालिका के कार्य जो है वही आपका छावनी बोर्ड का कार्य रहेगा। तो चलिए एक बार देख लेते हैं आपका नगर पालिका का मुख्य कार्य क्या है या छावनी बोर्ड का मुख्य कार्य क्या है। पेयजल की व्यवस्था कराना, जन्म मरण पंजीकरण। क्या है? पेयजल की व्यवस्था कराना, जन्म मरण का पंजीकरण, जल निकास, सार्वजनिक सफाई, ये सभी हैं। तो छावनी बोर्ड के भी यही काम हो जाएंगे। क्या कि जल आप वो जल की व्यवस्था करना, जल निकासी की व्यवस्था करना, जन्म मृत्यु का परण का पंजीकरण करना, सार्वजनिक साफ सफाई पर ध्यान रखना, ये सारे चीज़ छावनी बोर्ड के भी मेंबर कार्य करते हैं, छावनी बोर्ड भी काम करता है।
पंचायती राज अधिनियम तथा नगर निगम का कोई भी धारा इस पर लागू नहीं होता। ये भी इम्पोर्टेंट है, याद रखिएगा। छावनी बोर्ड पर पंचायती राज नगर निगम का तथा आपका क्या है, पंचायती राज अधिनियम का तथा नगर निगम का कोई भी धारा इस पर प्रभावी नहीं होता, क्योंकि ये राज्य सरकार के अधीन है ही नहीं, ये सेंटर के अधीन है और रक्षा मंत्रालय के अधीन रहते हैं। इसलिए छावनी बोर्ड पे किसी भी प्रकार का पंचायती राज अधिनियम या नगर निगम का, नगर निगम का कोई भी धारा इस पर लागू नहीं होता है। ये क्लियर हो गया आपका। अब चलते हैं नेक्स्ट, टाउनशिप क्या हो गया, नगर पालिका हो गया, नगर निगम हो गया, अधिसूचित सीमित क्षेत्र हो गए आपके, छावनी बोर्ड हो गए। अब चलते हैं टाउनशिप। सार्वजनिक उपक्रमों को शहर में स्थापना करना है। क्या है टाउनशिप का लक्ष्य, क्या है? सार्वजनिक उपक्रम जो है उसको शहर में स्थापना करना। इसका मुख्य कार्य अपने कॉलोनी में निवास करने वाले कर्मचारियों को नागरिक सुविधाएँ उपलब्ध कराना है। टाउनशिप का सबसे बड़ा लक्ष्य क्या है कि उस टाउनशिप में जो भी, उस लोकेलिटी में भी जो भी सिटीजन या पब्लिक निवास करेंगे उससे उससे जुड़ी सारी सुविधाएँ उपलब्ध कराना। टाउनशिप की जितनी भी सुविधाएँ हैं वहाँ के लोकेलिटी को उपलब्ध कराना। मुख्य शहर से कुछ दूरी पर होता है। याद रखिएगा टाउनशिप क्या है, मुख्य शहर जो मेन मार्केट से होता है, मेन मार्केट से थोड़ी दूरी पर होता है। और इसका लक्ष्य क्या है टाउनशिप का, तो उस टाउनशिप, उस लोकेलिटी में जो भी पर्सन रहेंगे, जो भी सिटीजन नागरिक रहेंगे, जो भी व्यक्ति रहेंगे, उनको नागरिक, जितनी भी नागरिक की सुविधाएँ हैं सारी सुविधाएँ को उपलब्ध कराना। ठीक है, इसका मुख्य कार्य अपने कॉलोनी में निवास करने वाले नागरिकों की सुविधाएँ उपलब्ध करना है, इस सार्वजनिक उपक्रमों को शहर में स्थापना करना है। टाउनशिप क्लियर हो गया। अब चलिए हम चलते हैं ग्रामीण प्रशासन पे। अब हम चलते हैं धीरे धीरे अपनी क्लास आगे की ओर बढ़ रही है, किस पे, तो ग्रामीण प्रशासन पे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बराबर पूछते हैं। तो देखिए 2001 में झारखंड में पंचायती राज कानून लागू हुआ, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि पंचायती राज कानून 2001 झारखंड में कहाँ लागू हुआ, तो याद रखिएगा झारखंड में कब लागू हुआ पंचायती राज अधिनियम, तो 2001 में पंचायती राज अधिनियम जो है कानून लागू हुआ। झारखंड संविधान की पांचवी अनुसूची का राज्य जहां जनजातीय जनसंख्या बाहुल्य क्षेत्र के लिए अधिसूचित क्षेत्र का गठन किया गया है। तो याद रखिएगा, कहने का तात्पर्य क्या है, झारखंड संविधान की पांचवी अनुसूची का वह राज्य जिसमें जनजातीय जनसंख्या का जो बाहुल्य क्षेत्र है वहाँ अधिसूचित क्षेत्र का गठन किया जाएगा। वैसा पोर्शन, वैसा हिस्सा जहाँ जनजातीय जनसंख्या बाहुल्य है, मतलब जनजातीय जनसंख्या ज़्यादा है, वहाँ अधिसूचित क्षेत्र का गठन किया जाएगा। अधिसूचित क्षेत्र का आशय वैसे क्षेत्र से है जहां जनजातीय आबादी 50 प्रतिशत या उससे अधिक हो। अब क्लियर हो गया। तो याद रखिएगा, जहां भी जनजातीय जनसंख्या बाहुल्य हो, या कहने का मतलब है जनजातीय जनसंख्या 50 प्रतिशत से अधिक हो, तो वहाँ पे अधिसूचित क्षेत्र की स्थापना की जाएगी। अधिसूचित क्षेत्र का आशय ही वैसे क्षेत्र से है जहाँ जनजातीय आबादी 50 परसेंट या उससे अधिक हो। याद रखिएगा, तिहत्तरवां संविधान संशोधन कानून अपने मूल रूप में पांचवी अनुसूची क्षेत्र में लागू नहीं होगा। तो जो आपके पांचवी अनुसूची क्षेत्र हैं, जहां जनसंख्या बाहुल क्षेत्र हैं, जो रिजर्व्ड है, जिसको अधिसूचित क्षेत्र घोषित किया गया है, वहाँ तिहत्तरवां संविधान संशोधन जो है, है लागू तो होगा, लेकिन अपने मूल रूप में हंड्रेड परसेंट लागू वहाँ नहीं होता है। एक क्लास हम आपके Study4Goals में एक सेवेंटी थ्री अमेंडमेंट जो है तिहत्तरवां तिहत्तरवां संविधान संशोधन जो हुआ था पंचायती राज व्यवस्था पे संशोधन, पंचायती राज व्यवस्था पर राज व्यवस्था पर इस पर एक हम वीडियो बना देंगे जिसमें कि बराबर यहाँ से क्वेश्चन पूछते हैं सेवेंटी थ्री अमेंडमेंट से, तो इससे रिलेटेड जो भी फैक्ट होंगे उस पर क्लियर हो जाएंगे। तो यहाँ पे Study4Goals पे मौका मिलेगा, नहीं तो केपी पाठशाला में यहाँ पे हम ये फ्री वीडियो डाल देंगे, वहाँ पे आप चीज़ों को देख करके देख सकते हैं। साथ में चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। आप लोग के हेल्प के लिए ही, मार्गदर्शन के लिए ही केपी पाठशाला को बनाया गया है। YouTube पे सर्च कीजिएगा केपी पाठशाला आ जाएगा। मेरा फिगर विथ लोगो लगा हुआ। चलिए, क्या है ये अधिसूचित क्षेत्र हो गया। अब देखते हैं यहाँ पे हम पंद्रह जिले क्या है, पंद्रह जिले के 132 प्रखंड अधिसूचित क्षेत्र के रूप में मान्य हैं। याद रखिएगा 24 जिला अभी वह हैं, तो 24 जिला में 15 जिला के आपके 132 प्रखंड अधिसूचित क्षेत्र के रूप में माना गया है। ठीक है, अधिसूचित क्षेत्र में एसटी के लिए आरक्षण कुल सीटों की संख्या के आधा से कम नहीं होगा। तो याद रखिएगा जहां भी अधिसूचित क्षेत्र है तो उसमें एसटी का आरक्षण जो है 50% से किसी भी कीमत पे कम नहीं होगा। आरक्षण की कुल सीटों की संख्या के कुल सीटों की संख्या के आधा से कम नहीं हो गया नहीं होगा। एसटी के लिए 50% सीटें रिजर्व करने के बाद एससी और ओबीसी को उनकी आबादी के अनुपात में आरक्षण मिलेगा। तो याद रखिएगा जहां भी अधिसूचित क्षेत्र है, जहां आपके आदिवासी बाहुल्य क्षेत्र हैं, वैसे में वहां पे आदि एसटी को क्या है 50% का रिजर्वेशन मिलेगा, और जो एससी और ओबीसी हैं उनको अपने आबादी के हिसाब से, आबादी के अनुपात में आरक्षण वहाँ पे मिलेगा। क्लियर है।
चलिए, झारखंड पंचायत राज अधिनियम 2001 के अंतर्गत राज्य में त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था अपनाई गई। तो झारखंड पंचायती राज अधिनियम कब हुआ था? झारखंड पंचायती राज अधिनियम 2001 एक में हुआ था, जिसके आधार पर झारखंड में त्रिस्तरीय कितना तीन स्तरीय पंचायत व्यवस्था लागू की गई, की गई थी। तो त्रिस्तरीय स्वरूप क्या है? पहला ग्राम पंचायत, दूसरा पंचायत समिति, तीसरा जिला परिषद। यही क्या है? थर्ड लेयर, यही क्या है? तीन लेयर आपका जो है त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था यही है। कोई पूछे त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था क्या है, तो पहला ग्राम पंचायत, दूसरा पंचायत समिति और तीसरा जिला परिषद। क्लियर? आगे बढ़ते हैं, आगे हम डिस्कस करेंगे ग्राम पंचायत को। किसको डिस्कस करेंगे? ग्राम पंचायत को। चलिए देखते हैं, राज्य की सबसे छोटी प्रशासनिक इकाई ग्राम पंचायत होती है। क्या है? राज्य की सबसे छोटी प्रशासनिक इकाई जो है वो ग्राम पंचायत है मेरा। पाँच पाँच हज़ार की आबादी पर एक ग्राम पंचायत का गठन जिसमें एक या एक से अधिक गांव शामिल हो सकते हैं। तो याद रखिएगा, राज्य की सबसे छोटी प्रशासनिक इकाई क्या है? वो ग्राम पंचायत है। कई बार क्वेश्चन पूछ देगा कि सबसे छोटी प्रशासनिक इकाई, तो याद रखिएगा ग्राम पंचायत। उसके बाद नेक्स्ट है, पाँच हज़ार की आबादी पर एक ग्राम पंचायत का गठन किया जाएगा जिसमें एक या एक से अधिक गांव हो सकते हैं। तो याद रखिएगा ग्राम पंचायत गठन जो है कितनी आबादी पे किया जाएगा? पाँच हज़ार की आबादी पर ग्राम पंचायत का गठन किया जाएगा जिसमें से एक या एक से अधिक गांव हो सकते हैं। प्रत्येक ग्राम पंचायत की एक ग्राम सभा होगी। जाहिर सी बात है जितने भी ग्राम पंचायत हैं सभी ग्राम पंचायत की एक ग्राम सभा आपको देखने को मिलेगी। अठारह वर्ष या उससे अधिक उम्र के मतदाता ग्राम सभा का सदस्य होगा। तो याद रखिएगा ग्राम सभा का सदस्य कौन होगा? तो जिनकी उम्र अठारह वर्ष हो गई है या जो अठारह वर्ष से प्लस हैं वो ग्राम सभा के सदस्य होंगे। ग्राम पंचायत का मुख प्रमुख कौन होता है? तो मुखिया होता है। याद रखिएगा ग्राम पंचायत का जो प्रमुख होता है, हेड होता है, उसको क्या बोलते हैं? ग्राम पंचायत का प्रमुख को मुखिया कहते हैं। याद रखिएगा कुल सीटों में एक बटे तीन वन थर्ड महिला के लिए आरक्षित है। ग्राम पंचायत में अगर सीटों की जब भी चुनाव होता है सीटों की बात करेंगे तो याद रखिएगा जो भी सीटें हैं एक तिहाई महिला के लिए रिजर्व रहता है। अगर 100 सीट है तो मान के चलिए 33 सीट महिला के लिए रिजर्व रहेगा। एससी और एसटी के लिए जनसंख्या के अनुपात में आरक्षण है। एससी और एसटी में क्या है, जनसंख्या जिस तरह से रहेगा उस अनुपात में उनको वहाँ आरक्षण दिया जाएगा। पंचायत का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है, भंग होने पर छः महीने के भीतर चुनाव होता है। याद रखिएगा तो पंचायत का कार्यकाल कितने का वर्ष का होता है? तो ग्राम पंचायत का भी कार्यकाल पाँच वर्ष के लिए होता है और भंग होने पर छः महीने के भीतर चुनाव भी किया जाना आवश्यक है। इससे पहले एक और फैक्ट हम आपको बताए थे क्या, कि जब भी आपा यहाँ राष्ट्रपति शासन लागू होता है तो मैक्सिमम तीन साल के लिए बढ़ाया जा सकता है और एक बार में छः महीने के लिए बढ़ाया सकता है। तो छः छः महीना करके बढ़ा करके वो मैक्सिमम एक साल तक, वो तीन साल तक उसको पहुँचाया जा सकता है। तो उसी तरह याद रखिएगा। तो क्या है कि भंग होने पर अगर पंचायत का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है और अगर उससे पहले भंग हो जाता है तो छः माह के भीतर चुनाव चुनाव कराना कंपलसरी है। अब चलिए, और रेडियो एसआई में देखिए ये क्वेश्चन पूछा गया किसमें, रेडियो एसआई में झारखंड बनने के उपरांत उसमें कितने नए जिले जोड़े जा चुके हैं। तो झारखंड जब बना था उसमें अठारह जिला था, छः नया जिला जोड़ा गया 2001 और 2007 में। 2007 में खूंटी और रामगढ़ को जोड़ा गया। 2001 में आपका सिमडेगा, जामताड़ा, सरायकेला, खरसावां, लातेहार को ये चार जिला को जोड़ा गया, चार दो छः, ठीक है। रेडियो एसआई में क्वेश्चन पूछा था। देखिए रेडियो एसआई में फिर पूछा है झारखंड के उस गवर्नर का नाम बताएँ जिसने 2013 में जेएससीए क्रिकेट स्टेडियम का उद्घाटन किया था। तो देखिए झारखंड की धरोहर बन गई है JSCA, JSCA stadium. JSCA stadium का अगर आप बात करते हैं, धोनी भी यहीं के हैं, उनमें स्टेडियम में धोनी का एक पवेलियन भी है। तो याद रखिएगा जेएससीए झारखंड की एक धरोहर बन गए हैं। तो ऐसे में यहाँ से क्वेश्चन बनना लाजमी है। और देखिए क्वेश्चन रेडियो एसआई में पूछ भी लिया कि झारखंड के उस गवर्नर का नाम बताएँ जिसने 2013 में जेएससीए क्रिकेट स्टेडियम का उद्घाटन किया था। द्रौपदी मुर्मू, सैयद सिब्ते रजी, सैयद अहमद, बिरसा मुंडा। तो याद रखिएगा सैयद अहमद उस समय राज्यपाल थे और इन्हीं के कर कमलों द्वारा आपका जेएससी स्टेडियम का उद्घाटन किया गया था। सैयद अहमद राज्यपाल थे, इनके समय में आपका जेएससी स्टेडियम का उद्घाटन किया गया था। नेक्स्ट देखिए, ये भी रेडियो एसआई में क्वेश्चन पूछा गया है रेडियो दरोगा में, धन विधेयक को राज्य विधानसभा में dot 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 fill in the blanks की पूर्व सहमति के साथ पेश किया जा सकता है। तो धन विधेयक को राज्यसभा में किसकी अनुमति से पेश किया जा सकता है? प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, राज्यपाल, विधानसभा अध्यक्ष। तो याद रखिएगा मेरे दोस्त, तो राज्यपाल कि राज्यपाल के अनुमति लिए बिना धन विधेयक को राज्य विधानसभा में पेश नहीं किया जा सकता है। आपको राज्यपाल की अनुमति लेना अनिवार्य है। तो यहाँ पे देखिए मेरा ये आज का क्लास यहाँ पे समाप्त होता है। आपके समक्ष हम लेकर के इन टॉपिक को आए थे, किस पे हम आज डिस्कस किए, तो देखिए नगर निगम पढ़े, डिस्कस किए, उससे संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, नगर पालिका को हम डिस्कस किए, नगर पालिका के बाद अधिसूचित क्षेत्र कमेटी को समझे क्या कहता है, छावनी बोर्ड को समझे, इनके कार्य को समझे, टाउनशिप को समझे, ग्रामीण प्रशासन, प्रशासन में तीन स्तरीय ग्रामीण प्रशासन है, उस चीज़ों को देख करके समझे, ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषद, ये तीन लेयर हैं आपके। उसके बाद ग्राम पंचायत किसे कहते हैं, ग्राम पंचायत में क्या है, इसके डिटेलिंग को पढ़े छोटे छोटे से बारीकियों को, ताकि क्वेश्चन छूटने ना पाए। प्रीवियस ईयर पेपर भी क्या है, previous year paper P Y P, previous year paper भी इसमें हम लोग कर चुके हैं। तो यहाँ पे खाकी वर्दी जुनून का आपका लेक्चर आपका कितना है, ये लेक्चर आपका छठा लेक्चर समाप्त होता है यहाँ पे। टू इयर्स देखिए इसकी वैलिडिटी है। आप ज़्यादा जानकारी के लिए रंजीत सर से कोऑर्डिनेट कर सकते हैं, Study4Goals के मैनेजमेंट से कोऑर्डिनेट कर सकते हैं। आप अगर हमसे बात करना तो रंजीत सर से बात करके आप मेरा नंबर भी ले सकते हैं या फिर उसके ज़रिए भी आप कनेक्ट हो सकते हैं। वैकेंसी नियर है, लूज नहीं पड़ना है, जगे रहना है, कंधे पे स्टार लेके छोड़ना है। तो इसलिए क्या रहिए, स्वस्थ रहिए ताकि आप पढ़ सकें, मस्त रहिए ताकि आपके दिमाग में जो भी बात जाए एकदम अंदर घुसे रहे, निकले नहीं। और स्टडी पे फोकस्ड रहिए ताकि दिमाग में जो बात जाए वो स्टडी से ही रिलेटेड हो। ठीक है, सभी को जय हिंद, जोहार।